So hello fans, welcome to another video दोस्तों क्या आपको पता है कि Realme की तरफ से अब हमें बहुत ज़ली Realme 6S देखने को मिलेगा और अब Realme 6S को यूरोप में अफिसली लॉंच कर दिया गया है और कुछ दिनों के बाद ही इस फोन को इंडिया में भी लॉंच कर दिया जाएगा जहाँ पर हमें देखने को मिलेगा 90Hz का रिफ्रेस सेट वाला डिस्पले मीडिया टेक हिलियो जी, 90T का चिपसेट, क्वार्ड डियार कैमरा का सेटप और भी बहुत कुछ So fans, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme 6S के बारे में जानेंगे इस फोन की डिजाइन के बारे में इस में क्या कुछ इस परिफिकरसन मिले वाला है जानेंगे इस फोन की प्राइस क्या होने वाला है और लॉंच डेट के बारे में So fans, अगर आप लोग भी जानना चाहते है जादा Realme 6S के बारे में तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए So fans, let's get started So fans, सबसे पहले अगर बात किया जाए इस फोन की डिजाइन के बारे में तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 6.5 इंचिस के एक Full HD Plus IPS डिस्प्ले जो की डिस्प्ले साइज में बहुत ही बड़ा होने वाला है जो की एक सिंगल पन्चोल डिस्प्ले के साथ आएगा जो की टॉप की left corner में shift किया गया है डिस्प्ले में यहाँ पर आपको 90 Hz का refresh rate बाला डिस्प्ले दिया गया है साथ ही यहाँ पर आपको मिलने वाला है Face Unlock का फीचर और Phone Side में आपको Corning Gorilla Glass 3 Plus का Protection भी दिया गया है इसी के साथ ही फेंट्स अगर बात किया जाए E-Spone की Back Panel की तो Back Panel में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Polycarbonate का Back जो की 3D Glossy Gradient Finishing के साथ आने वाला है और इसी के साथ ही यहाँ पर आपको मिल जाएगा Quad Rare Camera का Setup उसके बाद फेंट्स बाद आती है E-Spone की Camera की जो की इस device का सबसे बड़ा Highlighting Feature होने वाला है तो फेंट्स यहाँ पर Rare Side में आपको देखने को मिलेगा Quad Rare Camera का Setup जिसका Main Sensor आपको देखने को मिलेगा 48 Megapixel का जो की F1.8 aperture के साथ आता है साथ ही यहाँ पर आपको 3 All Lens भी देखने को मिलेगा जो की होने वाला है 8 Megapixel का एक Ultra Wide Angle Lens 2 Megapixel का एक Depth Sensor और 2 Megapixel का एक Micro Lens भी दिया गया है उसी के साथ इफेंट्स अगर बात किया जाई इस फॉन की Fond Camera के बारे में तो Fond Camera में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 16 Megapixel का एक Selfie Camera जो की F2.0 aperture के साथ आने वाला है और आप बात आती है इस फॉन की Possessor की तो Possessor में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा MediaTek Helio G90T का Chipset और एक Possessor काफी Powerful और Fast Possessor भी है जो की एक Octacore Possessor है साथ ही यहाँ पर आपको मिल जाएगा Android 10 का Support जो की Run करेगा Realme UI के उपर इसी के साथ इफेंट्स यहाँ पर आपको मिलने वाला है 4300MH के एक बड़ी बैट्री जो की बहुत ही बड़ी बैट्री है जो की 30W के First Charging के साथ आएगा जिसके तुरू आप अपने फोन को बहुत ही Quick Charge कर पाएंगे इसी के साथ यहाँ पर आपको मिल जाएगा USB Type-C Port, 3.5mm के एक Headphone Jack, Dual SIM Slot और Out of the Box आपके 30W का First Charger भी देखने को मिल जाएगा तो फेंट्स अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको Charging और बैट्री को लेकर कोई भी Problem नहीं होने वाला है So finally फेंट्स बात आती है Realme 6S की Price और Launch Rate की तो फेंट्स Realme 6S का Price होने वाला है इंडिया के अंदर, 17,000 के अंदर और इसी के साथ ही पेंट्स अगर बात किया जाए Realme 6S की Launch Rate के बारे में तो Realme 6S की Launch Rate के बारे में अभी तक कोई भी Information नहीं आया है लेकिन बहुत जल्दी इस फोन को इंडिया में Launch कर दिया जाएगा अगर आपके बास कोई भी Question है इस फोन के रिगार्डिंग तो आप नीचे कमेंट करके पूछ चाकते हो आज की इस वीडियो में बास इंड़ा ही आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैलेंग को जरूर सब्सकाइब करें थैंक्स पर वाचिंग